TVS Stryker 125 के बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जो कि ये गाड़ी भी आपको इंडियन मार्केट में मिल जाएगी। TVS की ओर से 125 सीसी में कल की वीडियो में हमने बात किया था फियरो 125 के बारे में, तो आज बात करने वाले हैं stryker 125 के बारे में। और भाई आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर ज़रूर से ज़रूर फॉलो कर लो और डीएम कर लो। भाई कल मेरे पास काफ़ी सारे डीएम्स आए जो कि लोगों ने मुझसे काफ़ी अच्छे सवाल पूछे और उनके मैंने रिप्लाई भी दिए। तो भाई आप लोग चाहो तो मुझे भी इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो और अपने आप सवाल भी पूछ सकते हो किसी भी गाड़ी को लेकर। खैर आपकी मर्जी हो तो कर लो, वरना कोई बात नहीं। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो भाई ये गाड़ी आपको मिल जाएगी TVS की ओर से stryker 125, जो कि गाड़ी में आपको मिल जाएगा 125 सीसी का इंजन, जो कि ये गाड़ी आपको काफ़ी अच्छा mileage performance top end achieve करा देगी। गाड़ी में आपको मिल जाएंगे फुली एलईडी के हेडलैम्प, जो कि आपको काफ़ी अच्छा ब्राइटनेस प्रोवाइड करा देंगे। इसके बाद जो टेल लैंप होंगे वो आपको मिल जाएंगे हैलोजन के। भाई इसके जो होंगे इंडिकेटर्स वो आपको मिल जाएंगे हैलोजन के। इसका भाई जो होगा कंसोल वो आपको मिलेगा राउंड शेप में, जहां पर आपको स्पीडोमीटर, टेकोमीटर, ट्रिप मीटर, आपको ये सब कुछ आपको मिल जाएगा फुली डिजिटल। और भाई इसका जो होगा टर्न इंडिकेटर वो आपको मिल जाएगा एनालॉग में। इसका भाई जो होगा पास लाइट वो भी आपको मिल जाएगा एनालॉग में, यानी कि वो आपको मिलेगा साइड में। और आपको मिल जाएगा कंसोल में TVS का बैजिंग, जो कि आपको रिफ्लेक्ट करता हुआ मिल जाएगा। खैर ये तो हो गया कंसोल। इसका जो कंसोल भाई वो आपको बहुत ज़्यादा आई कैची मिलेगा। इसमें भाई आपको मिल जाएगा रिमोट प्लस की स्टार्ट दोनों, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर होने वाला है। गाड़ी में आपको मिल जाएंगे फ्रंट में टेलीस्कोपिक के फॉर्क, भाई रियर में आपको मिल जाएंगे twin shock absorber with double spring. इस गाड़ी में आपको मिल जाएगा 124.5 सीसी का four stroke single cylinder engine, जो कि भाई ये गाड़ी आपको 10.8 किलोवाट की पावर देगी। इसका भाई जो होगा टॉर्क वो आपको मिल जाएगा 10.86 एनएम का, जो कि भाई ये गाड़ी आपको बहुत अच्छा mileage performance top end achieve करा देगी। और भाई ये गाड़ी इंडिया में लॉन्च होगी BS6 नॉर्म के अकॉर्डिंग, तो भाई पावर फिगर आपको थोड़ी बहुत तो आगे पीछे मिल जाएगी। और भाई इसमें आपको मिल जाएगा single cylinder five speed gear box. भाई इसमें आपको चार गियर भी मिल सकते हैं। फ्रंट में आपको मिल जाएगा 90 mm का टायर, भाई रियर में आपको मिल जाएगा 100 mm का टायर। इसके भाई जो होंगे टायर वो आपको मिल जाएंगे ट्यूबलेस 17 इंच के अलॉय व्हील के साथ। इसका भाई जो होगा भाई फ्यूल टैंक वो आपको मिल जाएगा 14.5 लीटर का, जो कि काफ़ी अच्छा आपको भाई कैपेसिटी प्रोवाइड करा दे रहा है। इसका भाई हो जो वजन वो आपको मिल जाएगा 117 किलोग्राम का, जो कि भाई ये गाड़ी आपको लाइट वेट तो मिल ही रही है, साथ में आपको काफ़ी अच्छा आपको टॉप एंड भी अचीव कराई। भाई ये गाड़ी आपको लगभग 115 का टॉप स्पीड और आपको लगभग 55 का माइलेज ईजिली आपको ये गाड़ी अचीव करा देगी। इसमें भाई आपको बहुत ही अच्छे कलर्स एंड ग्राफिक्स मिल जाएंगे भाई, जो कि आपको भाई वीडियो में एक कलर दिखा रहा हूँ मैं भाई, जो कि है ब्लू और ब्लैक का कॉम्बिनेशन, जो कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और आई कैची लग रहा है। इसके भाई जो हैंडल बार्स है वहाँ पर आपको मिल जाएगा नी गार्ड। इसके भाई जो लेग गार्ड है वो भी आपको काफ़ी अलग से मिल जाएंगे। पीछे भाई आपको मिल जाएगा डिग्गी डब्बा जैसा आप कुछ भी माला है वो आपको मिल जाएगा पीछे डिग्गी। फ्रंट में आपको मिल जाएगी डिस्क भाई, रियर में आपको मिल जाएगा ड्रम।
साथ में आपको मिलेगा सीबीएस। भाई आपको इसमें इस गाड़ी में आपको एबीएस वगैरह कुछ भी नहीं मिलेगा। और कंपनी आपको देगी self start plus kick start दोनों का ऑप्शन, जो कि ये काफ़ी अच्छा होने वाला है। इसका भाई जो टैंक होगा वहाँ पर आपको मिल जाएगा टैंक काउल, वहाँ पे आपको मिल जाएंगे ग्राफिक्स, जैसा आप कलर ऑप्शन परचेज करोगे वैसे आपको ग्राफिक्स मिल जाएंगे। टैंक पे आपको मिल जाएगा TVS का थ्री डी लोगो। और भाई पीछे आपको मिल जाएगा फेयरिंग पे stryker 125 की बैजिंग, जो कि गाड़ी काफ़ी अच्छी लग रही है। इसमें भाई आपको इंजन काउल कंपनी ऑफर नहीं करेगी, इसकी सीट आपको सिंगल पीस में मिल जाएगी, आपको हैंडल बार भाई आपको नॉर्मल में ही मिलेंगे। और ये गाड़ी भाई आपको मिल जाएगी इस साल के मिड में। और भाई ये गाड़ी इंडिया में बनती है, लेकिन TVS जो है इस गाड़ी को बांग्लादेश, कोलंबिया, पीरू, अर्जेंटीना में सेल करता है। तो ये गाड़ी अब लॉन्च होगी इंडिया में, जो कि आपको काफ़ी अच्छे फीचर, प्राइस, माइलेज के साथ मिलने वाली है। और भाई ये गाड़ी आपको लगभग इंडिया में मिल जाएगी अस्सी हज़ार रुपये के आसपास तक का एक्स शोरूम, लेकिन भाई ये कंफर्म प्राइस नहीं है, ये भाई एक अंदाज़ा है कि आपको प्राइस इसी के आसपास तक का मिलेगा। तो भाई आप वीडियो को अभी लाइक कर दो और भाई जो चैनल है उसे आप सब्सक्राइब कर दो और इंस्टा पे भाई आप ज़रूर डीएम करो और अपने बारे में आपको जो भी सवाल पूछना हो अपनी गाड़ी के बारे में वो आप मुझसे पूछ सकते हो। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।